हेलो गाइज, आप लोगों का RipoN Study Point में एक बार फिर से स्वागत है। तो दोस्तों मैं पंचायत सहायक से रिलेटेड न्यूज लेकर के आया हूं। दोस्तों पंचायत सहायक से रिलेटेड क्या न्यूज है मैं आप लोगों को बता दे रहा हूं। पंचायत सहायक को कैसे हटाया जा सकता है। जी हाँ दोस्तों, नोटिस जारी हुआ है। मेरे ब्लॉक पे एक लड़ एक नहीं दो से तीन लड़के हैं जिनके खिलाफ में नोटिस जारी हुआ है। तो कैसे क्या करके नोटिस जारी हुआ है, कहीं आपने तो ये गलती नहीं न की है। तो ए टू जेड मैं इस वीडियो में पूरा आप लोगों को क्लियर कर दूंगा क्या करना है क्या नहीं, कैसे नोटिस जारी हो सकती है, कब हटाया जा सकता है कब नहीं। मैंने हालांकि एक पिछला वीडियो इसके पहले मैं वीडियो बना चुका हूँ जो कि मेरे चैनल पे है, जैसा मैंने उसमें बताया था उसी तरीके से हुआ है। और आइए हम सीधे ले चलते हैं आपको उस नोटिस पे। अब देखिए दोस्तों, ये रहा नोटिस जो कि ये है कार्यालय सहायक विकास अधिकारी बैतालपुर से है। दिनांक देख लीजिए सोलह दो दो हज़ार बाईस का ये नोटिस है। तो दोस्तों आगे मैं बता दूं आप लोगों को, जैसा कि ये पत, पत्रांक ये इतना अड़तालीस है। आज दिनांक सोलह दो दो हज़ार बाईस को अधोहस्ताक्षरी ग्राम पंचायत उधोपुर एवं चतुर्भुजपुर का निरीक्षण किया गया, जिसमें उधोपुर का पंचायत कार्यालय बंद पाया गया एवं पंचायत सहायक अनुपस्थित पाई गई। ठीक, अतः संबंधित पंचायत सहायक को निर्देशित किया जाता है कि अपना अपना स्पष्टीकरण तीन दिवस के अंदर अधोहस्ताक्षरित के कार्यालय में प्रस्तुत कर सुनिश्चित करें, अन्यथा की दशा में आपके खिलाफ अनुशासनात्मक एवं विभागीय कार्रवाई प्रस्तावित कर दी जाएगी, जिसकी संपूर्ण जिम्मेदारी आपकी होगी। तो मैंने आप लोगों को बताया था कोई भी आपके प्रति नोटिस जारी होता है तो उसमें क्या करना है कि आपको तीन दिन के लिए टाइम दिया जाएगा, जो कि यहाँ पे आप लोग देख सकते हैं। यहाँ पे तीन दिन के लिए देखिए टाइम दिया जा रहा है। तीन दिवस के अंदर इनको अपना विवरण देना है कि क्यों मैं अनुपस्थित था, या तो फिर ये गलती आप कर ही करिए ही मत, क्योंकि जब आपको छुट्टी की ज़रूरत हो तो आप पहले ही अपने मतलब सेक्रेटरी सर से या फिर एडीओ सर से, आप मतलब सेक्रेटरी ही आपके हेड हैं तो सेक्रेटरी से आप बात करिए, वो एडीओ से बात कर लेंगे या फिर जैसे भी होगा। वो यदि छुट्टी दे दे रहे हैं तो आप अपना छुट्टी चस्पा कर दीजिए, या फिर छुट्टी मतलब आगे बढ़ ही जाएगी, फिर आपको कुछ कहना ही नहीं है, बस केवल कह देना हाँ सर मैं छुट्टी लेकर के आया हूँ, कोई दिक्कत नहीं होगी। आप मतलब आगे इन्फॉर्मेशन दे के ही जाइए, ऐसे मतलब आप अनुपस्थित रहेंगे तो ये आपकी लापरवाही ही मानी जाएगी। तो इस तरीके से आप लोगों को नहीं करना है। अब देखिए क्या होगा कि ये तीन दिवस के अंदर जब ये अपना आ, सफाई मतलब जो भी होगा अपना मतलब स्पष्टीकरण जब ये दे देंगे, तब फिर इनको फिर से वो छुट्टी के दिन को छुट्टी में काट करके इनका हो सकता है उतने दिन का पेमेंट भी नहीं आएगा, क्योंकि वो छुट्टी में अब कट जाएगा, या फिर छुट्टी जो अभी क्लियर नहीं हुआ कितनी छुट्टी हम लोग ले सकते हैं नहीं ले सकते हैं, तो यदि वो भी क्लियर हो जाएगा तो उसके अकॉर्डिंग फिर हमें छुट्टियाँ मिलेगी। तो ये ही यह है इनकी गलती, यही थी न्यूज़ जो कि देखिए हमारे ब्लॉग से जब क्लियर होता है तो ही वही सब न्यूज़ मैं आप लोगों को बताता हूँ। ये मैं बार बार एक ही बात कहता हूँ क्योंकि गलत कोई भी न्यूज़ यहाँ पे नहीं मिलता है। तो आशा करता हूँ कि ये वीडियो आप लोगों को समझ में आया होगा, अच्छा लगा होगा। तो प्लीज़ इस वीडियो को लाइक ज़रूर करिएगा और कमेंट बॉक्स में अपना राय ज़रूर बताइएगा। और यदि आप पंचायत सहायक हैं तो फिर ये जा, ये जानना चाह रहे हैं कि पंचायत सहायकों का एक जगह से दूसरे जगह ट्रांसफ़र हो सकता है तो ये राइट वाला वीडियो देख सकते हैं। अदरवाइज और ज़्यादा इन्फॉर्मेशन लेने के लिए panchayat sahayak portal से संबंधित ये लेफ्ट वाला वीडियो देखिए, आपको हर एक चीज़ क्लियर हो जाएगी। चलिए दोस्तों, हम मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय।